जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल स्टैंड BPSC में। दोस्तों, एक बहुत बड़ी बम्पर बहाली आई है बिहार में और बिहार के सभी पंचायतों में ये आई है। जो बिहार के जिस भी ज़िले से आप बिलोंग करते हैं और उस ज़िले में पंचायत है, आप पंचायत लेवल पर रहते हैं तो जाहिर सी बात है कि आपका एक भी एक पंचायत होगा। उस पंचायत में आपके लिए बिहार सरकार ने बहाली निकाल दिया है और उसमें योग्यता क्या है, 12th योग्यता है। और 12th में कौन कौन सा भी ये भी योग्यताएं होनी चाहिए ये भी बताएंगे। और उसमें सैलरी जो है दोस्तों बीस हज़ार प्रति माह सैलरी है, ठीक है। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, सारा चीज़ बताएंगे, फॉर्म कैसे भरा जाएगा, कब से अप्लाई होगा, इन सब सारी चीज़ों को हम बात करेंगे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, बहाली जो है छः हज़ार पाँच सौ सत्तर पोस्टों की बहाली आई है। कितनी? छः हज़ार पाँच सौ सत्तर पोस्टों की बहाली आई है। और ये बहाली किस चीज़ का है? लेखापाल की बहाली है दोस्तों। लेखापाल हो गए, आईटी हो गए और सहायक हो गए, ठीक है। लेखापाल, आईटी, सहायक, जिसमें पुरुष की जो, जिसमें हम पुरुष की बात करें तो पुरुष, पुरुष में समझ लीजिए कि चार हज़ार दो सौ सत्तर पोस्ट है पुरुष के लिए। कितने? चार हज़ार दो सौ सत्तर। और महिलाओं के लिए कितने सीट है? तीन हज़ार दो सौ। महिलाओं के लिए कितने? तीन हज़ार दो सौ है। योग्यता की बात करें तो योग्यता हम अंतिम में बात आएंगे, क्योंकि योग्यता में आपकी क्या होना चाहिए बता देते हैं। योग्यता बीकॉम होना चाहिए, एमकॉम होना चाहिए, सीए इंटर होना चाहिए, ठीक। और ये पंचायती राज के स्वरोजगार योजना के तहत होगा, जिसका आवेदन करने की तिथि है दोस्तों वो पंद्रह अप्रैल 2024 से होगा। पंद्रह अप्रैल से आप लेखापाल सहायक के बिहार पंचायती राज के साइट पर जाकर, आप ऑफिशियल साइट पर जाकर इसे अप्लाई कर सकते हैं, जो कि अंतिम तारीख है इसका दोस्तों चौदह मई तक 2024 तक, ठीक। उसके बाद हम बात करें चूँकि इसमें क्या होगा तो इसमें आपके एग्जाम लिए जाएंगे, CBT computer based test online exam होगा इसमें, याद रखिए। लेखापाल जो सहायक का एग्जाम होगा इसमें आपका, ये आपका एग्जाम होगा सीबीटी के तौर पे होगा। और ये एग्जाम में उसमें पास करेंगे तो आपको नौकरी मिल जाएगा, जिसका सैलरी जो है प्रतिमाह बीस हजार रुपये आपको मिलेगा। और पंचायत राज पर इसमें करना क्या होगा आपको, देखिए पंचायत राज पर जो भी खर्च होने वाले योजना होते हैं, ठीक है, उसी का क्या करना है आपको, देख रेख करना होगा। क्योंकि अब एक और चीज हम बताना चाहेंगे, इसमें बात कर लेते हैं कि जो कैटेगरी होते हैं जैसे general, E W S, S C, S T, O B C, E B C, उसके लिए कितना सीटें हैं। तो देखिए दोस्तों, जनरल के लिए जो सीटें हैं वो सोलह सौ तैंतालीस है, जिसमें महिला, जनरल महिला होती है पाँच सौ पैंतालीस उसमें मिलेंगे, और पुरुष के लिए एक हज़ार तिरसठ होगा। वही जनरल में हम बात करें ई डब्ल्यू एस की तो उसमें छः सौ सत्तावन पोस्ट है, मेल और फीमेल मिलाकर दोस्तों, ठीक है।
उसी में अगर हम एससी की बात करें तो एससी का जो सीट है इसमें तेरह सौ तेरह है एससी कैटेगरी मेल फीमेल मिलाकर। और वही एसटी की बात करें तो एसटी के लिए सीट है एक सौ इकतीस। और ईबीसी की बात करें तो ईबीसी के लिए है सोलह सौ तैंतालीस। और बीसी की बात करें तो ग्यारह सौ तिरासी सीट है। तो बहुत अच्छा मौका है, इसे ले लीजिए लोग दोस्तों।